दोस्तों, हर की पौड़ी पर डुबकी लगाकर यहाँ से आज हम चलेंगे पावन धाम आश्रम देखने। यहाँ से हमने लिया एक टुक टुक और वो हमें हर की पौड़ी से होता हुआ भीमगोड़ा और खड़खड़ी से ले जाता हुआ पावन धाम आश्रम में ले जाता है। हर की पौड़ी से इस आश्रम की दूरी तीन किलोमीटर होगी और हरिद्वार से दो किलोमीटर। पंद्रह मिनट में ही हम मंदिर के अंदर आ चुके हैं। इसे पावन धाम, कांच का मंदिर या shish mahal आप किसी नाम से भी बुला सकते हो। आसपास खाने पीने की आपको दुकानें मिल जाएंगी और यहाँ पर अपनी चप्पल की जोड़ी निकाल कर मैं अंदर दाखिल होती हूँ। बाहर से देखने पर ये बिल्कुल साधारण सा लगता है, तो अंदर पहुँचते ही सबसे पहले एंट्रेंस पर हमें ये शॉप्स दिखेंगी, लेकिन असल में ये एक नॉन प्रॉफिटेबल सामाजिक संस्था है। अब हम मंदिर के एंट्रेंस के अंदर आ चुके हैं, जहाँ पर एक साइड आपको कुछ शॉप्स मिलेंगी। यहाँ पर आपको आयुर्वेदिक औषधियाँ, हींग वटी, केसर, घुटनों की दवाई और ऐसी बहुत सी आयुर्वेदिक होम्योपैथी चीज़ें मिल जाएंगी। और नेक्स्ट शॉप पर आप देख सकते हो पूजा का ढेरों सारा सामान, धूप दीप और भगवान की पूजा करने के लिए तरह तरह की चीज़ें मिलेंगी। और इस साइड देखिए, लेफ्ट साइड में ये गजानन जी विराजमान है जी में नमस्कार करेंगे। और आप देखिए इसमें कितना बारीक कांच से इनका निर्माण किया गया है। पीछे बैकग्राउंड में हर जगह शीशे का वर्क आपको मिलेगा और रंगीन कांच से बना हुआ ये मंदिर बहुत ही एक अद्भुत कारीगरी का नमूना है। shish mahal मंदिर इसे ऐसे ही नहीं कहा जाता। यहाँ पर रामायण और महाभारत से जुड़े हुए बहुत से आपको चित्र मिल जाएंगे जो हमारे इतिहास से जुड़े हुए हैं। आप देख सकते हो किस तरह शीशे से इस मंदिर में काम किया गया है और रंग बिरंगे कांच से किस तरह यहाँ की वॉल सजाई गई हैं। पूरे मंदिर में दूर से आपको अपना अक्स भी दिखेगा। चारों तरफ देखने पर आपको कांच के टुकड़ों से बनी हुई ये पेंटिंग्स नजर आएंगी, जिन्हें देखकर आप अचंभे में पड़ जाओगे। ये देखिए, ये किस तरह से एक एक कलाकृति बनाई गई है और ये शीशे और कांच से बना हुआ श्री कृष्ण जब अर्जुन को उपदेश देते हैं तो वो रथ बना हुआ है। ये महाभारत काल के चित्र बने हुए हैं। ये जब श्री कृष्ण अर्जुन को उपदेश देते हैं, ये कलाकृति यहाँ की मेन अट्रैक्शन है और शीशों से इस पर बहुत ही अच्छा काम किया गया है। जब भी आप ये मंदिर देखेंगे तो आप पाएंगे कि आपका अक्स भी आईने में नजर आ रहा होगा। और इस तरफ देखिए, ये एक मूर्ति को देखने पर हमें कई गुना होकर आईने में ये दिखती हैं।
आपको ऐसा लगेगा कि ये एक मूर्ति नहीं, कई सारी मूर्ति एक ही लाइन में लगी हुई हैं। और ये देखिए, शिव शंकर अपनी साधना में व्यस्त हैं <clears throat> और इनके पीछे किस तरह की कारीगरी की गई है। हमारे इतिहास और हमारी यहाँ की कला, ये दोनों का संगम है। बनाने वाले ने कोई कसर नहीं छोड़ी। यहाँ पर ये महाविष्णु, ये हमारी ये पेंटिंग है जो कान्हा कालिया नाग पर बैठे थे। पूरे मंदिर में वॉल्स पर आपको ये पेंटिंग्स देखने को मिलेंगी। अब स्टार्टिंग से ये मंदिर यहाँ से स्टार्ट होता है। ये हमारा हॉल है और इसमें इस तरह से भगवान जी विराजमान है। पहले गजानन जी आते हैं, इनके साथ ही ये सीताराम जी विराजमान, जिन्हें नमस्कार करते हुए भक्त जा रहे हैं। तो हम भी इन्हें नमस्कार करते हैं। इस मंदिर की स्थापना Swami Vedantanand जी ने की थी। अब इसकी देखभाल गीता भवन ट्रस्ट सोसाइटी मोगा की तरफ से की जाती है। आप इसे टेंपल कहो या फिर आश्रम, लेकिन पूरा मंदिर शीशे के रंगीन कांच से बना हुआ है। सभी वॉल्स पर और इन idols पर आप देख सकोगे किस तरह हाथों से काम किया गया है। आगे देखिए, सभी भक्तगण यहाँ पर माथा टेकते हुए आगे जा रहे हैं। और अगर आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो बहुत अच्छे दोहे आपको मिलेंगे। कुछ अच्छी पंक्तियाँ लिखी गई हैं जिसे पढ़े बिना हम रह नहीं पाएंगे। हर बात का अपना एक मतलब है। और देखिए आगे आगे जैसे जैसे हम जा रहे हैं सभी भगवान जी हमें नजर आते जा रहे हैं। ये पवन हनुमान जी और ये शिव शंकर भगवान। और इधर राम जी के दर्शन तो हम कर ही चुके हैं। पूरा मंदिर इस तरह से कांच से रंगीन शीशों से बना हुआ है कि इसकी शोभा देखते ही बनती है। और यहाँ पर कहा जाता है यहाँ पर आने वालों को अपने पापों से क्षमा मिल सकती है। और यहाँ देखिए, ये पवन पुत्र हनुमान जी ये संजीवनी बूटी लेकर यहाँ पर विराजमान है, तो इन्हें भी नमस्कार करेंगे। यहाँ पर आपको कृष्ण बलराम की जोड़ी मिलेगी और उसके बाद ये महाबली हनुमान जी का रूप आपको देखने को मिलेगा। साथ में बैठे हुए भगवान शंकर और पार्वती शोभा बढ़ा रहे हैं। पूरे मंदिर में आपको glasswork का बहुत ही ज़्यादा काम देखने को मिलेगा और इतनी अच्छी अद्भुत कारीगरी का एक ये नमूना है कि अगर हरिद्वार आप जाएं तो गलती से भी इस जगह को मिस ना करें।
और आगे अभी तो आपको बहुत ही अद्भुत चीज़ें देखने को मिलेंगी। ये देखिए गंगा माता की ये आइडल कितना सुंदर है और किस तरह से ये बिल्कुल सजीव लग रहा है।
ये देखिए।
यहाँ पर सभी भक्तगण पिक्चर्स लेने में बिजी हैं।
ये मगर पर बैठी हुई दिखाई दे रही हैं और ये अपने दो हाथों में कलश लिए हुए हैं।
आप देख सकते हैं यहाँ आप कुछ भी अपने मन के मुताबिक दान कर सकते हैं। और आगे देखेंगे, ये देखिए यहाँ पर हैं ये भगवान जी।
यहाँ का सारा वातावरण बहुत ही शांतिमय है।
बहुत ही पवित्रता का एहसास मन में आता है। और अंदर हम ये देख रहे हैं आपको फिर से एक शॉप मिलेगी और यहाँ से आप पूजा की सामग्री ले सकते हैं और लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेसेस।
तो बिना देरी किए मैं भी यहाँ पर शॉपिंग कर लेती हूँ।
और इस आश्रम में जगह-जगह दानी सज्जनों का भी डोनेशन के बारे में आपको लिखा हुआ मिलेगा। भगवान जी की मूर्तियाँ इतनी सजीव हैं कि लगता है वो खुद यहाँ पर विराजमान है। ये फिर से गजानन जी दर्शन हमें दे रहे हैं और ऊपर आप फिर से कुछ अच्छी लाइंस पढ़ सकते हैं जो हमें बहुत कुछ सिखाते हैं। यहाँ पर ये राधा कृष्ण की जोड़ी आप देख सकते हो, लेकिन अभी आप बहुत अद्भुत चीज़ें देखने वाले हो। जब कभी भी आप ये मंदिर देखने जाएं तो साथ में आप राम मंदिर और shish mahal भी देखना ना भूलें, जो इस मंदिर के बहुत पास है। अब इसके आगे देखेंगे ये शिव पार्वती की जोड़ी और ऊपर देखिए मुस्कुरा के जिनको गम का जहर पीना आ गया, यह हकीकत है कि उनको जहां में जीना आ गया। तो शिव शंकर भगवान तो हमारे आराध्य, हमारे आगे इसका उदाहरण है। तो यहाँ पर दुर्गा माता विराजमान थी और आप इनके पीछे glasswork देख सकते हो। इस मंदिर को देखने में आपको आराम से एक घंटे का वक्त लग जाएगा। सारे मंदिर में आपको शीशे और ग्लास से वर्क मिलता है, जिसमें आप अपना भी अक्स देखते हो और जो ये भगवान जी हैं ये भी कई गुना होकर आपको नजर आते हैं। अब आगे आप देखिए, यहाँ पर देखने पर जब आप दूर से इस हॉल को देखेंगे तो यहाँ पर इस तरह से ये वर्क किया गया है। ये देखिए, इस तरह से सारी वॉल्स आपकी पेंटिंग से सजी हुई हैं और पेंटिंग्स को शीशे के टुकड़ों से यानी कि रंगीन कांच से बनाया गया है। ये माँ गंगा का अवतरण का ये सीन आपको दिखाया गया है।
और इस सीन को इस तरह से शीशों से बनाया गया है कि आप देखते रह जाएं, जिनमें राम सीता के विवाह का प्रसंग और यहाँ पर कान्हा, ये देखिए ये कालिया नाग के ऊपर कान्हा का नृत्य और इधर माँ लक्ष्मी विराजमान है और महाविष्णु का रूप आपको नजर आएगा। ये देखिए ये विष्णु भगवान जिनके ऊपर सभी भगवानों के ही रूप लगे हुए हैं और इस साइड कान्हा के जीवन से जुड़े हुए प्रसंग हमें देखने को मिलेंगे। साथ ही भगवान जी के आइडल भी आपको देखने को मिलेंगे और इस साइड राम और लक्ष्मण जी शबरी के बेर खाते हुए। इसी तरह से जैसे जैसे आप आगे निकलोगे और इस मंदिर को देखते ही रह जाओगे। ऊपर से नीचे तक भगवान की शोभा निराली है और साथ में ही आप ये पेंटिंग्स भी देखते जाओगे जो बिल्कुल शीशों से बनी हुई है। ये देखिए ये कान्हा जी बांसुरी बजाते हुए और पीछे उनके गाय। यहाँ पर सरस्वती माता आपको दिखाई दे रही होंगी और ये महाभारत के कुछ चित्र भी आपको मिलेंगे। महाभारत युद्ध के ये जो चित्र थे, रथ पर सवार श्री कृष्ण अर्जुन के साथ। पूरे मंदिर को सभी भक्तगण बहुत हैरानी के साथ देखते हुए, तो आपको थोड़ा टाइम निकाल कर ही यहाँ आना चाहिए, क्योंकि आप आओगे तो यहाँ पर आपको टाइम लगेगा देखने में, क्योंकि एक एक चीज़ देखने लायक है। ये पूरा जो साइड है शीशों से बनी हुई है और पूरे मंदिर को आप देख सकते हो, आगे से पीछे तक पूरा मिरर वर्क किया गया है। और सीलिंग भी देखिए फॉल के साथ आप, वो भी बिल्कुल कांच से जड़ी हुई है। और ये शिव शंकर भगवान का शिवलिंग और नंदी साथ में बैठे हुए यहाँ पर विराजमान है भगवान जी, और इनकी शोभा बहुत निराली है। अब ये दूर से आप देख सकते हो ये इसका फ्लोर, और ये देखिए पूरी वॉल्स किस तरह से आपको दिख रही हैं। और सभी भगवान जी के दर्शन करके और मन में एक डिवाइन फीलिंग के साथ और ऊर्जा से भरपूर होकर अब हम चलेंगे अपनी नेक्स्ट डेस्टिनेशन पर। पर उससे पहले हमें पेट पूजा भी तो करनी है, बहुत ज़ोरों की भूख लगी है। और उसके बाद फिर से मिलेंगे आपसे एक बार फिर से। Bye, take care, see you again and keep in touch.